हेलो स्टुडेंट्स मैं हूँ आपका एजुकेटर कमलाक्ष जा 1st of December 2020 का Current Affairs का ये लेक्चर आप लोग देख रहे हैं आज के लेक्चर में जो टॉपिक्स अपन कवर करेंगे वो ये टॉपिक्स हैं पेपर 1, पेपर 2 और पेपर 3 के अगर आप पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं पहली बार इस चैनल पे आया है प्लस अगर आप Civil Services की त्यारी कर रहे हैं तो आपके लिए mandatory है आप तुरंट चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन पे हिट कीजिए और regularly जो मैं lectures आपको provide करा रहा हूँ ये current affairs के इनको आपको follow करना है और मेरे दोरा provide किये गए instruction को इमानदारी से आप लोग को follow करते वे चलना है इससे आपको 100% guaranteed selection मिलेगा और 100% guarantee selection मिलने का जो proof है वो भी मैं आपको description पर दे रहा हूँ आप नीचे description पर links है वीडियो की वो check कर लिए proof वाली link है कि मैंने students को जो पिछले साल पढ़ाये था पिछले एक साल में जो भी topics cover कराये थे उनी से related UPSC civil services में questions पूछे गए थे and secondly, same अगर state civil services की बात करें तो UPPCS में भी मेरे दोरा provide किये गए topics से ही related questions बने क्योंकि यहाँ पर जो topics को अपन cover करते वो specifically examination perspective से cover करते है and guys monthly PDF package को भी आप join कर सकते हैं, यह facility भी available है, इसकी fees भी काफी nominal है minimum 100 rupees, पूरे महिने की fees है, इसमें आपको daily lectures जो आप देखते हैं, उनकी PDF मिलती है handouts याने की notes आपको मिलते हैं आपको weekly compilation provide किया जाता है revision के लिए PDF का आपको monthly magazine मिलती है और complimentary basis पर मेरे दोरा आपको minimum 150 questions provide किये जाते हैं जो कि civil services examination के pattern के उपर based होते हैं, जिससे कि आप practice कर सकें और अगर आप facebook पर है मेरे नाम को सर्च करके मुझे add कर सकते हैं कमलाक्ष जा मेरा नाम है और 9713282838 ये मेरा number है, इस number पर कोई call मत कीजिएगा, सिर्फ आप मुझे इस number पर SMS कीजिए, या फिर telegram पर ये number है, इस पर आप मुझे message कीजिए, within 24 hours आपकी कोई भी query होगी, चाहे वो paid course से related हो, या किसी भी चीज से related हो, मैं आपकी query solve कर दूँगा, सो चलिए गाइस पर आपका समयना वेस्ट करतू है, फटा फट lecture को शुरू कर लेते हैं, तो start करेंगे paper one की news से, तो यहाँ पर बात हो रही है, लोग विरासत के बारे में, तो लोग विरासत को अभी recently इंडिया के film division के दौरा organize किया गया था, और यह festival of films on folk art and painting है, जो movies लोग कला और चित्र कला के उपर बनती हैं, तो उनी का ही यह त्योहार है, और इसी प्रकार की movie को display किया गाता है, और जो movies जो है, वो stream की गई है, उसके बारे में बात करें, तो the kingdom of god यह movie जो है, वो हमारी country का जो art और culture जो है कला और संस्कृति जो हमारी country की है, और ऐसी काफी सारी हमारी country के जो folk art हम लोग को देखने को मिलते हैं, लोग कला tradition हम लोग को देखने को मिलते हैं, तो उनकी ओपर आधारित यह movie है, right, the kingdom of god, भवाई की बात करें, यह बहुत important है, आपसे directly यह चीज़ पूछी आ सकती है, कि अभी भवाई recently news में थी, क्या है यह, तो देखें, इस भवाई की ओपर movie बनी है और actual में जो भवाई है यह गुजरात की लोक कला है, फोकार्ट है गुजरात की भवाई, तो याद रखना, भवाई गुजरात की फोकार्ट है, लोक कला है और नमन खेले की बात करें गईज, तो यह ancient फोकार्ट हम पूछ लिए गए तो फिर आप अटेंट कर पाओ तो ये चीज थोड़ी सी ध्यान में रहे हो और इस प्रकार की चीज़े जो होती है वो काफी ज़दा examination में पूछी आती है especially prelims के अंदर और साही जटा की अगर अपन बात करें तो तो ये एक fusion कल्ट है जिसमें muscle और music का fusion हम लोग को देखने को मलता है ये एक लोग कला के ऊपर बेज़ है और इस प्रकार की जो कला है वो ancient period में Odisha के पूरी में हम लोग को देखने को मलती थी पूरी वो ही जगाए चहापर जगनाथ temple हम लोग को नजर आता है तो ancient time पे इस प्रकार की कला वो ओडिशा के अंदर नजर आती थी और थेरू-कुटू की अगर अपन बात करें तो ये dancing for life ये एक movie है जो की age old Tamil folk art जो Tamil लोग कला है बहुत पुरारी उसके उपर अधारित हम लोग को देखने को मिली थी तो ये कुछ movies है जिनको stream किया गया था और इसके बार में अपने जाना और कुछ important चीज़ें भी देखी जो की directly आप से civil terrorism में इस topic से related पूछी जा सकती है तो इंडिया 500 project जो है 500 developmental project जो है वो अफगानिस्तान में set up करने वाली है और इन projects की कुल खीमत होने वाली है 80 million US dollars तो ये चीज़ यहाँ पर बताई जा रही है गाई और अफगानिस्तान की location तो आपका अल्रेडी पता ही है कि अफगानिस्तान के बागल में पाकिस्तान है पाकि 2020 conference इस conference को attend किया गया था अफगानिस्तान के president के दोरा United Nation और European Union के officials के दोरा और साथी साथ दूसरी countries के भी representative इस conference में मौझूट थे हैं और इसी conference के दुरान United States ने decide किया कि वो अपने soldiers की presence अफगानिस्तान के अंदर ये कम कर देगी लगभग 30,000 तक और ये January 2021 में ऐसा होने व पारे में अपने चर्चा भी करी थी हलागी फिरसमें आप लोग को review या revise करवा देता हूँ तो देखिए क्या था कि United States और Taliban के deal हुई थी जिस deal में Taliban ने कहा था कि Taliban अपनी terrorist activity जो है वो नहीं करेगी और Taliban का कहना था कि United States अपने soldier जो है यानिकि NATO की जो forces है North Atlantic Treaty Organization की जो forces है वो ऐसी deal हुई थी बट इंडिया को इस deal से खत्रा है क्या खत्रा है तो उस बार में भी चर्चा गरी थी खत्रा ये है कि अगर terrorist को control करने के लिए troop soldiers अगर मौजूद नहीं होंगे अफगानिस्तान के अंदर क्योंकि आप जानते हैं बहुत अच्छे से कि अफगानिस्तान terrorist का अगर है और वहाँ पर अगर troops अविलेबल नहीं होंगे, soldiers अविलेबल नहीं होंगे तो अवियस सी बात है कि ये terrorist जो है उनकी activity बढ़ेगी और ऐसा काफी सारी reports ने बताया हुआ है कि तालीबान की activity जो है वो कम बिलकुल नहीं हुई है उल्टा बढ़ती हुई ही नजर आ इंडिया को ये खत्रा है कि ये जो terrorist हैं ये इंडिया की तरफ भी move कर सकते हैं कि अभी वो move इसलिए नहीं कर पा रहे थे, trespass इसलिए नहीं हो पा रहा था क्योंकि वहाँ पर NATO की forces जो थी वो active थी available थी उनको counter करने के लिए पर अगर वहाँ पर कोई security force नहीं होंगी तो भी इसी बात है कि ये जो terrorist हैं ये इंडिया की तरफ move करेंगे तो ये जीज़ हाँ पर चिंदा वाली बात है इस deal को लेकर United States और Taliban के बीच पर जो ये deal हुई थी कि अफगानिस्तान के अंदर United States अपने troops को हटाएगा तो इस पर भी एक आपको अच्छी जानकरी होनी चीए, especially mains perspective से और आपके personality perspective से यानि की interview perspective से और India जो है काईज ये phase 4 launch कर रहा है जैसा मैंने भी आपको अलड़ी बताई दिया कि जिसके तहट around 150 projects हो है वो हम लोग set up करने वाले अफगानिस्तान के अंदर जिनकी cost होगी around 80 million US dollar और एक agreement भी sign किया है जिसके तहट हम लोग एक dam मना रहे है क्या नाम है dam का डैम का नाम है शेटूत कोशन आप से डिक्ली ये पूछा जा सकता है कि शेटूत डैम जो है वो कहां पर है तो याद रखेगा अफगा अफगानिस्तान और इस डैम के तहट अफगानिस्तान के अंदर जो काबुल शेहर है वहापन लगबग 20 लाग लोगो को safe drinking water facility जो है वो provide की जाएगी और साधी साधी यह जो बन रहा है यह हमने इंडिया ने 2009 में पुल ए खुमरी transmission line भी setup करी थी 202 km की यह transmission line थी जिसके तहट इंडिया जो है वो electricity provide कराता था काबुल शहर को तो यहली चीज़ है इसके बारे में बस आपको एक basic जानकारी basic idea होना चाहिए अब बताया जा रहा है कि उमंग application का एक international version launch हुआ है हाला कि यह topic जो है वो आपके paper 3 point of view से भी important है technology point of view से भी important है बट paper 2 के लिए जादा इसलिए important है क्योंकि यह governance से तो उमंग का international version recently launch हुआ है और यह तीन साल उमंग को complete हो गया है तो उसी अफसर पर उसी occasion पर इसको launch किया गया है और यह launch किया गया है यह application app है यह कुछ selected countries में ही चलेगा जैसे की United States, UK, Canada, Australia, UAE, Netherlands, Singapore, Australia और New Zealand तो यह कुछ चुनिन्दा जो है countries में ही चलेगा मैं रिखा तो Australia, Australia दो बार आ गया है इसको हटाये जाए आगे यह बात करें तो primary ministry जो है वो इस application के पीछे जो है वो आप जानते ही है कि technology से related application है तो IT ministry ही है हम लोग को देखने को मिलेगी तो ministry of IT primary ministry है बट साथी साथ ministry of external affairs भी इसमें शामिल है तो इन्हीं दोनों ने मिलकर जो है वो इस application को launch किया है ministry of external affairs क्यों शामिल है क्योंकि international version है और बाहर छेतरों को external areas पर ministry जो काम करती है वो ministry of external affairs काम करती है तो इस प्रकार से भी link किया करो जिसे की असानी से आप लोग को याद रखने की आवशकता ना बढ़े कोई topic बस उसकी समझ आपको होगी चाहिए आगे की बात करें कुछ important points को देखें इस application से related तो ये हमारे इंडिया के जो international students है यानि कि इंडिया में रहने वाले जो students है जो बाहर जाके पढ़ रहे हैं at present तो इंडियन international students जो है और जो NRI है और इंडियन tourist है जो बाहर जाकर घूमते हैं इंडिया के बाहर तो उनको government of India services जो है वो कभी भी किसी भी समय मिल सकेगी तो ये उमंग app इंडियन government की services provide कराती है इस application में बहुत सारी service जो है वो available रहती है नहीं कि एक ही application में आपको सरकार की maximum जितनी भी services जो होती है जितनी भी नहीं पूरी की पूरी है नहीं बढ़ हां most of the services जो है सरकार की इस application के थूँ अवेल कर सकते हैं students और ये international version है तो कोई भी इंडिया के बाहर जाता है तो इंडिया के बाहर से भी इंडियन services को जो है वो available किया जा सकता है इस application के थूँ तो यह अले चीज़ है और ये help करेगी इंडिया को पूरे दुनिया भर यानिकि इंडिया को एक world level तक ले जाने के लिए जिसके चलते हमारे इंडियन culture की services जो है वो इस उमंग app पर available की जा रही है जिसके चलते foreign tourist भी इंडिया में visit करने का interest जो है वो जगाएंगे क्योंकि cultural जो चीज़े हैं हमारे इंडिया की आप जालते culture और traditions होगरा जाएंगे तो वो भी इस application के थूँ है वो promote किया जाएगा जिससे की foreign tourist जो है वो attract होकर इंडिया में visit करेंगे तो tourism बढ़ेगा तो यह चीज़ आपर बदा जा रही है उमंग mobile application है उमंग का basically full form है unified mobile application for new age governance तो mobile governance किये m governance किये application हम लोग को देखने को मिलती है और all in one single multilingual बहुत सारी language इसमें आपको नजर आ जाएंगी इस application के अंदर और बहुत सारी services जो है वो सरकारी services इस application के थूँ आप अवेल कर सकते हैं और बताया रहे कि यह जो है वो high impact service जो है वो various government of India departments और state government की provide कराती है इस application के दुरू ना ही सिर्फ central government की services अवेल की जा सकती है बलकि state government की भी बहुत सारी services अवेल की जा सकती है आगे यह बात करें तो mobile governance को fast track करना ही इसका एक उदेश इसका एक objective हम लोग को नजर आता है और यह develop किया गया है national e-governance division के द्वारा जो की ministry of electronics and IT के अंडर आती है और उमंग जो है वो ease of living citizens के लिए enable करता है क्योंकि normal सी बात है ही citizens को various facility जो है वो उनके हाथों पे ही उनके एक click पर ही जो है वो मिल जाती है और easy access मिल जाता है Indian government services का काफी सारी जैसे healthcare, finance, education, housing, energy और भी काफी सारी services जो है वो अवेल की जा सकती है उमंग के key partners की हम लोग बात करें तो EPFO, employee provident fund organization, direct benefit transfer scheme departments, employee state insurance corporation, ministry of health, ministry of education, agriculture, animal husbandry और staff selection commission, SSC तो इन सब सभी जो है वो key partners हम लोग को नज़र आते हैं उमंग के ये एक digital India initiative है और इसको even 2018 में दुबई UAE में छटी world government summit चल रही थी तो उस समय इस application को best M government services award भी मिला है तो इसके बार में बस आपको एक basic जानकारी basic idea जो होना चाहिए और इस बताया जा रहा है कि transgender persons के लिए भी recently एक website एक portal जो है वो launch किया गया है national portal launch किया गया है और ये launch किया गया है ministry of social justice and empowerment के द्वारा ये develop किया गया है जब notification आया था transgender persons protection of rights rules 2020 का उसके बाद फिर ये जारी किया गया ये launch किया गया ये portal और ये portal जो है वो transgender persons की मदद करेगा कि transgender person अपना certificate अपनी ID card जो है वो digitally हमारी country में कहीं से भी apply कर सकेंगे benefit ये provide किया जाएगा कि उनको जो है वो physical interface या बिना office गए वो अपनी जो certificate है वो बनवा सकते है अपनी ID card जो है वो बनवा सकते है आपको याद रहा है मैंने ये topic आप लोग को पढ़ाया था the transgender persons protection of rights act 2019 ये कानून के तहद आप लोग को पता है कि जो transgender person है उनके लिए अब एक certificate बनाया जाएगा बनवाया जाएगा ये वो बनवा सकते है certificate को और ID card को बनवा सकते है ये certificate और ID card के बाद ही जो transgender persons के लिए जो various schemes वागर आती है तो वो schemes को ये certificate को दिखा कर ही avail कर सकेंगे तो ये specifically ID card जो है transgender person के लिए बनाने को लेकर ये कानून भी हम लोग को देखने को बनाने के लिए और इस कानून के अपनी application को भी track कर सकेंगे कि उनका certificate जो है वो अप्रूव हुआ है नहीं हुआ उसकी पूरी जानकारी जो है वो देख सकेंगे और इससे क्या रहेगा इससे पूरी process में transparency भी जो है वो ensure की जा सकी लिए तो ये था पूरा overall topic जिसके बारे में एक आपको बस general idea होना चाहिए अब जो next topic है इसमें बात हो रही है गरीमा ग्रह के बारे में कोशन अगर आजाए कि गरीमा ग्रह क्या है तो याद अटना गुजराद वडोद्रा में ये पहला हम लोग को ऐसा घर देखने को मिल रहा है जो की especially transgender person के लिए transgender person को एक shelter home एक basically आश्रे ग्रह जो है वो provide करने को लेकर ये scheme हम लोग को देखने को मिल रही है और ये जो scheme है इस जो transgender जिन लोग को family जो है वो निकाल देती है खुद बाखुद वो अपने घर से जो है वो चले आते हैं मलब exploitation के चलते हैं क्योंकि transgender की उपर exploitation होता है discrimination होता है तो उसको देखते हैं वो एक अलग जगा जो है वो चले आते हैं पर उनको अगर कहीं कोई रहने के लिए घर नह निकाल सकें income जो है वो generate कर सकते हैं skills भी provide की जाएगी और इस गरी में अगर रहे के अंदर 25 लोग जो है वो रखे जाएंगे नहीं एक घर के अंदर 25 लोग रह सकते हैं और 31 मार्च 2021 तक डेली, मुंबई, चैन्नाई, पटना, कोलकता, जैपुर, रहपुर, भुवनेशवर और मनीपुर, यहाँ पर भी इस प्रकार के घर हम लोग को transgender के लिए देखने को मिलेंगे और यह जो अभी scheme है, यह pilot basis पर है और इसके successful completion होने के बाद, यह scheme हमारी country के और भी अलग लग जगा पर देखने को मिलेगी, और भी अलग लग जगा पर इस प्रकार के गरीमा ग्रह अब बात करेंगे, एक रिपोर्ट के बारे में, नीती आयोग ने एक रिपोर्ट जारी करी है, नाशनल nutrition mission के उपर बेस्ट यह report है, राष्ट्रिय पोशन mission पर यह report हम लोग को देखने को मिल रही है, यह report का नो नाम है, वो है accelerating progress on nutrition in India, what will it take, भारत में portion पर तुरित, प्रगती, राष्ट्रियता mission या portion अभियान, तो यह तीसरी report हम लोग को, तीसरी progressive report हम लोग को देखने को मिल रही है, जो की national nutrition mission या फिर portion अभियान के उपर based है, इसको अभी recently नीती आयोग के दोरा release किया गया है, तो इसी के बारे में discuss करेंगे, report को देखने स पहले बात करते है, national nutrition mission के बारे में, तो यह mission का इस 2018 में launch किया गया था, government of India का flagship program है, flagship याने की priority वाला program हम लोग को देखने को मिल रहा है, जिसके तरह हमारी country में जो बच्चे हैं, जो pregnant महिला हैं, या letting mothers, letting mothers हैने की जो महिला है अपने बच्चों को feed करती है, तो उनमें nutrition की problem नहीं आनी चाहिए, उनकी जो nutrition की problem आज की rate में हमें देखने को मिल रही है, उसको खतम करना है और improve करना है, इसके लावा इसको नीती आयोग की दोरा provide की गई strategy का support होता है, यानि कि नीती आयोग, national nutrition strategy जो है वो prepare करती है, और इसी strategy की तहती है mission वो काम करता है, और goal जो है, व लेंस में भी लेक सकते हो, प्रलेम्स के लिए भी important है, कि 2022 तक हम nutrition free भारत जो है वो focus कर रहे हैं उसके उपर, कि हमारी country में किसी को भी malnutrition से related problem ना हो, right, proportional मुक्त भारत, right, तो ये चीज़ है, और focus किसके उपर किया जाता है, इस scheme के तहर, stunting under nutrition और anemia, ये जो issue हम लोग को दे तो इसको ये सब जो problems है, इसको घटाते हो चलना है, 2%, 2%, 3% और 2% के स्तर पर, हर साल, क्योंकि 2018 में ये scheme आई थी, और 2022 तक की scheme है, तो 18 से लेकर 24 साल, तो इस प्रकार से जो है वो घटाते हो चलना है, साधी साथ जो problem जो malnutrition की नजर आती है, हमें देखने को मिलती है, right, तो उसको खतम करना है, उसको address करना है, proportion की problem को, और ये mission mode के through, जो हो किया जाए, तो इस पर ये focus करते है, mission mode के through, याने की छोड़े-छोड़े target setup किये नहीं, और उसके according, अलग-अलग schemes लाई जाए, अलग-अलग programs लाई जाए, जिसके जलते है, malnutrition की problem को resolve किया रहा सके, 50% total budget इसका जो होता है, वो world bank से आता है, या फिर दूसरे multilateral development bank से आता है, और जो remaining 50% जो पैसा होता है, वो center के budgetary support के through मिलता है, बट center का जो budgetary support है, वो further divide होता है, 60-40 में, याने की 60% center की दिरफ से पैसा जाता है, और 40% state government पैसा देती है, बट अगर बात हो रही है, हिमालियन state की या फिर northeastern state की तो उस condition में 90% पैसा center देती है, 10% state देती है, और अगर union territory की बात हो रही है, जहाँ पर legislature नहीं है, तो बहाँ पर पूरा 100% जो पैसा है, funding है, वो center की दरफ से आती है, और हमारे जो issue जो हम लोग को देखने को मिलता है, वो यह है कि हमारी country में जो 5 साल से कम की उमर के जो बच्चे हैं, उनमें 130 बच्चे जो हैं, उनको stunting और वास्टिंग का issue है, तो देखो इसके बारे में तो पहले भी अपन कई बार reports में discuss कर चुके हैं, इस चीज को आप means में definitely लिखिएगा, कि इंडिया के अंदर जो छोटे बच्चे हैं, उनमें stunting और वास्टि बच्चा जो होता है, वो हमें क्या देखने को मिलता है, इस प्रकार का, हाइट तो उसकी बराबर है, बड़ो देखो आप body weight जो है, उसका हम लोग को कम नज़र आ रहा है, body mass, कम हम लोग को दिखाई दे रहा है, और इस trend याने की, जिसकी हाइट छोटी होती है, और थोड़ा सा याद रखने की कोशिश किया करें, और 40% बच्चे हमारी country में जिनकी उम्र एक से लेकर 4 साल की है, उनमें एनिमिया की problem भी नज़र आती है, और 50% ज़्यादा महिला और जो pregnant है, और जो non pregnant महिला है, 50% ज़्यादा उनमें एनिमिया की problem हम लोग को देखने को मिल और ये पूरा data जो है, वो मिला है, National Family Health Survey 4 के तहट जो की release हुई थी 2016 में, अब बात करते हैं इस report के बारे में, जो ये 3rd progressive report आई है, उसके बारे में आप specifically बात करते हैं कि इसमें क्या-क्या चीज़े सामने नज़र आई, तो October 2019 से लेकर April 2020 तक का पूरा data जो है, वो यहाँ प survey, तो इसका data जो है, इसको collect करके, ये पूरा report जो है, वो तयार की गई है, और report में बताया जा रहा है कि हमारी country के अंदर, जो nutrition, यानिकि nutrition की problem, जो आज की rate में देखने को मिल रहा है, यानिकि माल nutrition को portional की problem है, और anemia से related जो problem है, और इस portional अभियान जो हम लोग को देखने क बिलता है national nutrition mission, तो इस mission को implement होने में क्या-क्या challenges देखने को मिल रहा है, यानिकि क्या वजा है जिसके कारण ये mission जो है, वो proper तरीके से implement नहीं हो पार है, क्या-क्या चुनोती है, इस mission के सामने आ रही है, तो उसकी status को देखा गया, इस particular report के अंदर, और large scale data set के थूर ये Korean territory, जो है, वो कितनी prepared है national nutrition mission को लेकर, अब इस report के अंदर, तो ये चीज़ बताई आ रही है कि implementation पर क्या-क्या problems नजर आ रही है, देखने को मिल रही है, तो review report जो है, वो draft की गई थी मार्च 2020 में, बट उसके अंदर poverty का जो issue है, यानि कि क्या वजा है, गरीबी की factor क्या है इ देखने को मिल रही है, तो यहाँ पर यहीं चीज़ कही जा रही है कि already हम लोग के पास proper data था नहीं, और अब वो data जो है, वो और भी जादा खराब हो जाएगा, क्योंकि जो poverty का level, जो है, वो because of coronavirus, वो और further down, जो हो चुका होगा, यानि कि और हम लोग जो है, वो जादा, वर करें, जो world health assembly के दोरा define किये गए थे, जिसमें 5% stunting जो है, वो उसको reduce करना था, और इंडिया का जो goal है, stunting level को reduce करने का वो, 2022 तक up to 13.3% है, यानि कि ब्कुल में लाकर यह चीज़ आपर बताई आ रही है, कि जिस प्रकार से काम चल रहा है, और जिस प्रकार से हमने target set किये ह उसको अगर achieve करना है, तो सिर्फ इस national nutrition mission के तुरू काम नहीं होगा, उसमें और भी programs, और भी policies, और भी नहीं नहीं चीज़ें जो है, वो include करनी होगी targets को achieve करने के लिए, और अनिमिया की problems की अगर अपन बात करनें, तो इसमें 2022 तक 50% से, जो 50.3% जो problem थी अनिमिया की, तो उस जो pregnant woman के among, तो उस issue को reduce करके 2022 तक 4 सालों में 34.4% पर लेकर आना है, और जो adolescent जो बच्चियां है, जो 2016 में 52.9% जो adolescent जो girls थी जिनमें अनिमिया का issue था, तो उसको घटा कर 39.66% तक लेकर आना है, तो ये भी काया है कि ये सब भी targets हो है, वो conservative बता जा रहे है, as compared to world health assembly के target, तो ये चीज़ हम लोग को नज़र आ रही है, और pandemic के समय पर experts ने warning दी है कि poverty और hunger, जैसा मैंने भी आपको थोटी देर पहले बताया था, कि वो और भी ज़्यादा, जो है वो deep हम लोग को नज़र आएगे नहीं कि और भी ज़्यादा poverty और hunger के cases, भुकमरी के और गरीबी के cases जो है वो इंडिया में बढ़ते हुए नहीं ज़र आएगे, coronavirus के चलते हैं, तो यह चीज़ आपर बताये गई है, तो इन्होंने suggestion क्या क्या दी है, तो stunting के उपर इनका suggestion है कि complimentary feeding जो है उसको improve करना है, और जिसमें behavioral change जो है वो और ज़्यादा matter करेगा, और complimentary food supplements जो है वो integrated child development services के थुरू जो है वो provide किये रहा है, यानि कि बच्चों को nutritious food जो है वो मिल सके जिसके चलते है, stunting का issue जो है वो इंडिया में, बढ़ता हुआ ना हो, हम लोग इसको control कर सके हैं, और साथी साथ investment करना है, बच्चियों के उपर और महिलाओं के उपर, especially उनके education के उपर, during childhood, proper care जो है वो मिल सके हैं, और साथी साथ दूसरे social determinants पर भी focus करना है, improve करना है, water sanitation, hand washing with soap, hygienic disposal of children's stool और भी effective intervention के उपर, तो mainly देखो, यहाँ पर सिर्म nutrition के उपर ही focus नहीं, nutrition तो provide कराना ही कराना है, but साथी साथ दूसरे जो behavioral change है, उस पर भी improvement लेकर आने, नहीं कि, changes लेकर आने कि वो सामने आले वेक्ति जो है अपने behavior को change करें, कि वो एक hygienic space पर रहें, क्योंकि hygienic space पर नहीं रहेंगे तो already, वो काफी सारी बिमारियों से already घेरे रहेंगे, तो nutrition का रोल उत्ता पले होई नहीं पाएगा, कि वो already affected होंगे various disease से, तो इसलिए यह सब चीज़े कहीं जा कि आज की rate में जो target किया जाता है कि severe acute malnutrition को जो है वो treat करना है, तो उसकी जगा और भी malnutrition की cases जो है वो add किये जाएं, क्योंकि अगर हमें भारी मातर में, अगर malnutrition की problem को reduce करना है, और especially vasting की problem को reduce करना है, तो it is very important कि vasting की problem जैसी वो शुरू हो रहे है, उसी समय ही हम लोग उस पर काम करना शुलू कर दें, तो ये चीज़ हाँ पर बताई आ रही है कि जिसको भी आवशकता है, तो severe acute malnutrition में treatment की जिसको आवशकता है, तुरण उनको treat किया जाए, बिना देरी किया, और भी जो दूसरे लोग जो malnutrition में vasting की problem से जो है वो जूज रहे हैं, जिनमें vast की prevention की जो है वो तयार करके लाई रहे हैं, और एनिमिया के case में भी यही चीज़ बताई आ रही है कि एक separate जो है वो unit होनी चाहिए, एक separate department होना चाहिए, जो specifically एनिमिया के cases के साथ डील कर सके हैं, इससे क्या होगा, कि इससे जल्दी से जल्दी जो है वो एनिमिया को जो है व women में देखने को मिल सके हों कि reproductive age में ही, तो यह चीज़ आपर बताई आ रही है, तो proper management पर इन्होंने focus किया है, कि अगर हम लोग को targets बगएरों को achieve करना है, तो हमें एक तो capacity को बढ़ाना पड़ेगा, और proper तरीके से manage करना पड़ेगा, targets को ध्यान में रखते होगा, तो यह चीज़ आपर बताई आ रही है, और आगे की रहा कि अगर हम लोग बात करें, way forward कि अगर हम बात करें, तो देखिए, national nutrition mission जो है, वो एक important role play करता है, malnutrition को रोकने में, और इंडिया जो है, उसको आवशकता है कि इंडिया जो है, वो और भी दूसरे actions जो है, वो लेकर आए, और भी दूसरी, वो जी मैंना आपको बता है कि मिलब सिर्फ, national nutrition mission जो है, वो उससे targets अब अचीव नहीं हो पाएंगे, हाँ वो important role play करता है, वो बात अलग है, बट हमें और भी चीज़े जो है, वो add-ons करनी होगी, तो ये ultimately चीज़ जो है, वो यहाँ पर इस report के दुरू दे क्या होता है, doctrine of separation of power क्या होता है, judicial activism के benefits क्या है, इसके disadvantage क्या है, या इससे जुड़ी चिंताए क्या है, तो ये पूरी चीज़ों को हम लोग देखेंगे, इसमें कुछ case वगरा भी है, उसको भी देखेंगे, हाला कि that is not important, और ये topic news में क्यों आया है, हाला कि that is not important, बट फिर आंद्रप्रदेश की high court ने आंद्रप्रदेश सरकार को कहा, कि आंद्रप्रदेश सरकार जो construction कर रही है, विशाका पत्नम में guest house का, तो उसका जो उन्होंने plan बनाया है, वो plan high court के सामने प्रस्तूत किया जाए, summit किया जाए, अब ये आप क्या समझ रहे हो, अब देखो इंफ्रास्ट्रक्चर से related बनते, या जो हम लोग को projects देखने को मिलते हैं, वो उसको complete करने का कारिया जो है या फिर उसको करने का कारिया किस के पास होता है, सरकार के पास executive function है वो, right, तो executive functions जो होते है, executive कारिया जो होते है, वो कौन करती है, executive bodies और नयाय provide कराने का कारिया ज अगर सम्मिट करने का बोल रही है तो कही ना कही जुडिश्री वॉइलेट कर रही है, उलंगन कर रही है सेप्रेशन ओफ पावर का, डॉक्ट्रेन ओफ सेप्रेशन ओफ पावर का, और यही चीज आंद्रप्रदेश सरकार ने बुली है, और इसको सपोर्ट करते हैं उन्होंने नवेंबर 2 के इंसिदेंस के बारे में बताया, और स्टेट गवर्मेंट ने कहा आद्रप्रदेश स्टेट गवर्मेंट में कि हाई कोड जो है वो सीरियसली वॉलेट कर रही है, सीरियस तरीके से उलंगन कर रही है, डॉक्ट्रेन ओफ separation of powers का, तो इसलिए ये doctrine of separation of powers जो है वो हमें सामने नजर आया, इसके लाब हाई कोड जो है, वो पूरी तरह से ignore कर रही है, honorable supreme court के directions को, जो की समय समय पर honorable supreme court ने direction दिये है, कि कि किस प्रकार से जो जुडिशी जो है, उसको हस्ता शेप नहीं करना चाहिए, legislative या executive functions में, तो ये चीज के बारे में कई बार honorable supreme court ने कहा है इस particular issue के बारे में honorable supreme court ने एक बार 2008 में अपने judgment में कहा था तो उस समय उन्होंने ये चीज कही थी कि judicial activism के नाम पर judges जो है वो अपनी limit cross ना करें और वो किसी भी प्रकार से जो भी राजियों के जो कारे होते हैं function होते हैं या राजियों कि जो organs है departments है उनकी जो function है तो उनको लेने की कोशिश जो है वो किसी भी प्रकार से ना की जाए judicial activism के नाम पर तो ऐसा audible supreme court ने already mention किया और concern किया कि associated हम लोग को judicial activism से related देखने को मिलते हैं तो देखिए एक बार observation किया गया था United States की supreme court के द्वारा तो उसमें ये चीज मेंशन की तातकालिक जुनून में उलत जाती है तो न्याय पालिका की सुदंदरता खत्रे में पढ़ जाती है तो ये चीज USA की supreme court का कहना था observe किया था उन्होंने इस प्रकार से पर ये चीज आपको तब समय आईगी जब judicial activism exactly क्या होता वो आप समयोगे तो इसको word by word easy तरीके से समझत हैं तो judicial activism refers to court's decision court का ये decision होता है that is based on judge personal wisdom judge का जो personal अपना खुद का wisdom होता है उसके उपर based होता है that do not go rigidly within the text of statutory passed by legislature जो parliament होती है जो legislative body होती है जो वो कानून जो बनाती है पास करती है तो उस कानून के ओपर आधारित जब judge का decision नहीं होता है उसके बाहर का होता है out of the box होता है तो उस चीज़ को judicial activism कहा जाता है और इस प्रकार की power जो है ये remedies provide कराने के लिए होती है याने की जो भी लोग जो है जो नयाये लेने के लिए हैं audible supreme court के पास तो उनको नयाये provide कराने के लिए proper justice ensure करने के लिए होती है और easy तरीके से मैं आपको समझा दो जैसे आपने कई बार news सुनी होगी कि audible supreme court ने parliament के इस फलाना rules को या इस कानून को जो है वो nell and void declare कर दिया या फिर कई बार हम देखते है कि audible supreme court जो है वो हस्तक शेप करती है जैसे कि air quality के मामले भी आपने देखा हो कई बार या crackers वगरा कि अगर अपने बात करें कि pollution level जो है वो हाई हो जाएगा तो यह सब चीजे में जब judiciary अपना हस्तक शेप करती है क्योंकि आपने देखा हो ने कि audible supreme court ने यह guideline जारी करी कि जो है वो फटा के आप से अब तक नहीं फोड़े जाएंगे या फिर फटा के नहीं फोड़े जाएंगे pollution नहीं किया जाएगा तो ऐसी जब guidelines अब audible supreme court जारी करती ह पब्लिक के hit के लिए पब्लिक के benefit के लिए और पब्लिक को नियाय मिल पाए इसलिए कई बार honorable supreme court जो है वो काफी सारे rules regulations को null and void तक declare कर देती है legislature के parliament के तो यही चीज है judicial activism जब judge जो है वो नियाय प्रोवाइट कराने के लिए जब out of the box निकलते है अपनी power से बाहर जाते है तब उसको judicial activism जो है वो कहा जाता है यानि उनको जो powers जो दी गई है जो limit set की गई है कि इस limit के अंदर जो है वो उनको कारे करना है जब उस limit को cross करके आगे बढ़ा जाता है तो वो उसको judicial activism कहा जाता है बट वो आगे बढ़ना उसी समय पर करना चाहिए जिस समय पर actual में जो ह ये इतनी थिन नजर आती है हमें देखने को मिलती है कि कई बार जजज जो है वो अपने personal ego के कारण भी जो है वो या फिर अपने personal interest के लिए वो उस line को cross कर डालता है तो ये वाली चीज है और इस चीज पर रोग लगाने के लिए audible supreme court कई बार जो है वो कहती है पिर भी ऐसे issues ज separation of power की भी बात कर लें क्योंकि judicial activism में क्या होता है separation of power जो doctrine जो mentioned है separation of power के कि judiciary का रोल अलग होगा executive का लोग होगा legislative का लोग होगा तो ये जो powers को जो separate किया है तो इस separation of power का उलंगन ही actual में judicial activism का हम लोग को देखने को बता है कि जबी भी judicial activism apply होती है तब उस समय doctrine of separation of power का उलंगन ह होता है बढ़ हाँ जब judicial activism apply हो रही है लोगों को नियाए प्रवाइट कराने के लिए जन्हित के लिए जन्ता के हित के लिए जन्ता के benefit के लिए तब उस समय जो है वो ठीक माना जाता है और बहुत अच्छा माना जाता है कि जुडिश्री जो है इसलिए तो लोग जुडिश् और सरकार के बीच में तो यह आली चीज़ है तो doctrine of separation of power यह exactly है क्या तो हमारे Indian constitution के अंदर काफी सारे प्रावधान काफी सारे provisions ऐसे हम लोग को देखने को मिलते है जिसमें clearly define किया गया है कि legislative और judiciary के क्या-क्या functions होंगे और किस प्रकार से वो अपनी independence हो है वो maintain करेंगे अपन functioning करते हुए अपने कारियों को करते हुए तो article 121 और article 211 के अंदर यह चीज mention है तो इसमें बताया हुए है कि parliament यानि कि legislature जो हम लोग को देखने को थे तो parliament के अंदर आप जानते है कि discussion होता है रही तो parliament के अंदर किसी भी प्रकार से एक judge के conduct का या उसके duties जब वो judge discharge कर रहे ह अपने functions कर रहे हैं तो उसके बार में discussion नहीं किया जाएगा इस पर रोग लगाई जाती है क्यों रोग लगाई जाती है देखो आप इस बात को तो definitely मानेंगी मानेंगी कि राजनीती के अंदर हम लोग को क्या देखने को मिलता है एक दूसरे के उपर खीचर उचाली आती है तो Parliament के अंदर भी यह होता है कि ruling party opposition की ओपर opposition party ruling की ओपर तो ऐसी चीज हम लोग को नजर आती है उस बीच अगर किसी judge के act को discuss किया जाएगा तो कहीं न कहीं से हम लोग को यह चीज भी देखने को मिलेगी कि जो judges है उनके बारे में अगर चीज़े उठाई जाएगी उनके provide क judgment जो है उसको challenge किया जाएगा Parliament के अंदर और आप जाते कि वहाँ पर कई बार जो है वो चीज़ें जो है वो काफी खराब भी हो सकती है और जब यह पूरी चीज live telecast होगी तो हमारे जो लोग है जनता जो है उनका trust जो है वो judiciary के ऊपर से थोड़ा सा घर्टा हुआ ना ज़र आएगा तो इस चीज़ पर रोक लगाने के लिए आर्टिकल 121 और 211 लाए गया था और आर्टिकल 122 और 212 के अंदर क्या mention था कि यहाँ पर court को prevent किया जाता है यहाँ पर judiciary को prevent किया जाता है जो judge जो sitting judge जो हम लोग को देखने को बंदे जब वो अपना judgment देते हैं तो वो कि पार्लिमेंट जो है वो internally committee जो है वो बढ़ा कर discussion करती है various चीज़ों के बारे में तो उस बीच honorable supreme code या judiciary जो है वो महाँ पर उनकी internal proceeding में किसी प्रकार से हस्तक्षिप ना करें तो यह separate किया गया इसके लावा article 105 clause 2 और article 194 clause 2 के अंदर protection दी गई legislature को कि अगर legislature महला कुछ भी अ mention कर रहे हैं तो उस चीज़ पर कारवाई जो है वो code के द्वारा ना की जाए code उस चीज़ पर किसी प्रकार से interference ना करें तो यह चीज़ हम लोग को यहाँ पर देखने को मिलती है तो यह क्या किया powers को separate कि legislative के कुछ अलग-अलग powers है जो उसको legislative को करना पड़ेगा है यह legislature को क करना पड़ेगा और जुडिस्ट्री के लागए उन्हों executive के लागए तो यह क्या करता है separation of power doctrine यह separate करती है सभी की specific powers को कि कोई भी एक दूसरे के उपर हस्तक शेप नहीं करेगा बढ़ हाँ इसमें एक चीज़ और भी आप लोग को नजर आती है कि executive और legislative जो होती है वो आप काफी सारे cases में बढ़ हाला कि उनकी power जो है वो totally different अब लोग को नजर आती है तो इसी चीज़ को separation of power कहा जाता है और इन सब चीज़ों के benefits क्या होते हैं गई तो देगो check and balance का system यह provide कराती है यह check करती है कि एक दूसरे के ओपर monitor करती है कि कहीं कोई जैसे कि अभी अपने थो इसके लाबा solution निकालने के लिए 9-9 innovations जो है वो लाई जाते है यारे कि किसी को कोई शिकायद है उसको resolve करने के लिए innovative तरीके जो है वो लाई जाते है अगर कानून बनाया हुआ है तो उस कानून के अंदर एक extra provision night करने के लिए कह दिया जाता है अगर किसी को नय प्रोवाइ नहीं मिल पा रहा हो या फिर उसको कोई loss हो रहा हो तो उस case में ऐसी चीज़े भी लाई जाते है तो innovative solutions वो है वो लाई जाते है इसमें judges को provide किया जाता है कि judges अपने खुद का wisdom उपयोग करते हुए कि जहाँ पर भी उनको लगता है कि कि किसी प्रकार के कानून का failure हो रहा है तो balance provide कराने के लिए वो अपने खुद का wisdom का उपयोग करते हुए इस चीज़ को mention कर से है यहने कि एक कानून वगरा भी ला सकते है जैसे कि अक्सर हम देखते ही मैं अब थोड़ी दो पहले आपको बताए था कि air quality के मामले में air pollution के मामले में भी honorable supreme good कई पर बोलती है तो वो लोगों का रहता है और जो public power जो है उसके उपर misuse को check करती है फिर judistry और speedy solution जो है वो provide कराती है जल्दी सल्यूशन जो है वो मिल सके जिसके तहर लोगों का नुकसान ना हो और इसके कुछ नुकसान भी है और कुछ इंताई भी इससे associate है एक तो यह है कि जो line जो draw करी है जै का उलंगन होता है इसके लाब एक issue यह है कि कई बार हम लोग देखते हैं कि आपने भी सुना हुगा कि जब judistry अपना judgment देती है तो उस judgment देते समय वो पुराने cases को भी refer करती है और अगर मान लिए जाए कि कोई पुराना case जो की judicial activism से associated हो यानि कि उसने out of the box जाके judgment दिया हो तो लगातार जितने भी case आएंगे वो उसी case को refer करते हुए प्रोवाइट किये जाएंगे यानि कि हर बार जो है वो legislative या executive function के उपर जो है वो जुडिस्ट्री जो है वो का action हम लोग को देखने को मिलेगा उसके उपर control करते हुए जैसे कि judicial activism में हुआ क्या था? judicial activism में जो कारे legislative या executive के थे उन कारियों के उपर जो है वो control करते हुए जुडिस्ट्री ने जो है वो अपना judgment सुनाया था अब उसी judgment को अगर बार बार refer किया जाएगा तो बार बार कही ना कही legislative और executive के जो functions जो है उनकी उपर कही ना कही बार बार control होता हुए नजर आएगा बार बार उनको surpass करते हुए दिखाई दिया जाएगा तो यह चीज है एक यह भी बड़ा हम लोग को disadvantage देखने को मिलता है और जो judgment जो होता है वो influence कई बार हो जाता है personal या selfish motives के कारणा जिसे मने भी आपको थोड़ी दिर पहला बताया था कि judges के ego भी कई बार सामने नजर आय या अपने खुद के personal या selfish motive को रखते हुए वो अपने judgment देते हैं तो ऐसी चीज भी कई बार आ जाती है इसके लावा जब बार बार court जो है अगर interference करेगी किसके ओपर? Parliament की ओपर तो लोगों का विश्वास सरकार की ओपर से घटता हुआ नजर आएगा, कम होता हुआ नजर आएगा तो यह वाली चीज भी है इसके लावा इस चीज के करना कई बार सरकार जो है सरकार के जो कारिये होते हैं functions बगेरा जो होते हैं उसके ओपर court जो है वो limit लगा देती है तो court फिर कही ना कहीं सरकार के जो ruling's है functions है उसको control करने लगती है तो यह वाली भी एक चीज इस कोनों चीज अपन ने इसकी जानी और एक case को भी अपन देख लेते हैं 1955 का एक case था राम जवाया versus the state of Punjab का यह case था इस case में observe किया था audible court ने कि our constitution does not contemplate assumption by one organ or part of state of function that essentially belongs to other कि हमारे सम्विधान में किसी एक अंग अत्वार राज्य के कारियों का किसी दूसरे अंग द्वारा कारे भार ग्रहन करने पर विचार नहीं किया गया इसका मतलब वो ही है separation of power की judiciary executive और legislative ये तीन organ जो हमें देखने को मिलते हैं तो इन तीन organ को अपने यानि कि इनके जो कारे हैं उसी में सीमित रहना चाहिए इनकी जो limit जितनी है उसी के अंदर इ हम लोग को ये चीज़ जरूर देखने को विलेगी कि एक chaos create हो जाएगा जो balance जो है balance of power जिसको हम लोग बोते है एक तो check and balance तो होता है monitor करने का तो वो भी नहीं हो पाया क्योंकि एक दूसरे के उपर encroaching वाली इस्तिती develop होती रहेगी कि एक organ दूसरे के functions के उपर कबजा करे थी separation of power की जिससे की किसी प्रकार का chaos ना होता आप देखें कि कितना सोच विचार करने के बाद इस constitution को बनाया गया जिससे कि आज भी हमारी country के इंदर किसी प्रकार का issue नहीं देखने को बनाया गया और इसी बारे में अपने अभी कुछ दिरो पहले भी discuss भी किया था constitution makers के ब पूरी चीज clear हो गई होगी और paper 2 से related सिर्व इतने ही topics ने ना अपन paper 3 के topics की तरफ आगे बढ़ रहा है guys paper 3 की news को start करने से पहले एक update मैं आपको देना चाहता हूँ actually मैं कल के एक issue हो गया था lecture record करते समय यानि कि जब मैं lecture record कर रहा था और फिर बाद में आखर जब मैं editing और उसकी करता हूँ तो उस बीच अपनी एक file जो है वो यहाँ पर add नहीं हो पाए actually एक topic था वो कल का topic था आपने शायक PDF देखी होगी या notes, handouts देखे होगे तो उसमें आपको कल का कल एक topic मिला होगा वो topic आपको वीडियो में नहीं दिखाए दिया होगा रही तो शायल आप में से काफी सेरे लोगों ने इस चीज को observe किया होगा तो मेरे पास student ने मुझे बताया तब जाकर मैं इस चीज को देखा तो वाकि में topic जो था वो अपने यहाँ पर आ नहीं पाया था तो उस topic को मैं अभी यहाँ पर लगा रहा हूँ पेपर 2 का यह topic आप पहले इस topic को देख लीजिए अब गाईस यह वाला जो topic है यह paper 2 और paper 3 दोनों point of view से important है पेपर 3 और security point of view से भी important यह topic है तो आप देख सकते हैं गाईस कि यह photo में आपको क्या दिखाई दे रहा है कि authorities जो है वो monitor कर रही है यहाँ पर और यह कौन सा center है यहाँ पर यह authorities monitor कर रही है तो यह information management and analysis center यह center नेवी का हम लोग को देखने को बलता है निउस में इस लिए है क्योंकि बहुत दी जल्दी यह national maritime domain awareness center के तौर पर नजर आएगा तो यह center जो है उसका काम किया है तो इस पर आप लोग को एक idea लगी गया है तो monitoring का काम है यह कि हमारे इंडिया के अंदर कहीं कोई गुसपैट तो नहीं कर रहा है कहीं कोई illegal activity तो नहीं हो रही कहीं कोई ship यानि की vessel वगरा जो होते हैं जिसको पन बोलते हैं तो वो कहीं तो enter नहीं कर रहा है और यह setup कप किया गया था 26-11 तो आप में से almost सभी लोगों को शाहिद पता ही होगा कि यह terrorist जो है वो इंडिया के अंदर कैसे घुसे थे तो आप जानते ही कि यह समुदरी रूट के थुरू इंडिया के अंदर घुसे थे तो वो समुदरी रूट के थुरू घुस गया है मतलब कहीं ना कहीं हम लोगों की कमी थी कि हम लोग उनको पकड़ सकते थे बढ़ हम लोगों ने पकड़ा नहीं इसे की कोई घुसपाइट वगेरा ना हो, तो यह वाली चीज है, और इसको अप्रूफ किया था, 2012 में Defense Accusation Council के त्वारा, और Nodal Agency है, यह Maritime Data Fusion की, और यह 2014 से Operation के तौर पर हम लोग को देखने को मिल रही है, यह Guru Gram में Located है, Guru Gram से बैट कर, जो है वो पूरा Monitor, जो है वो किया ज आता है, यह एक Nodal Center है, National Command, Control, Communication and Intelligence System का, और यह Establish किया गया था, कि हमारे जितने भी Operational Center है, जहां से हम लोग operate करते हैं, हमारी जो forces हैं, वो operate करती हैं, monitor करती हैं, और जो Lower Achillians हम लोग को Navy का देखने को मिलता है, तो यह Lower Achillian, Achillian का मतलब क्या होता है, यूनिट्स होती है, तो Lower Units जो है, जिनके Operational Centers हम लोग को नजर आता है, Navy के, तो उनको सबको यह link करके रखती है, एक साथ, यानि कि एक ही Center से बैट कर, यानि कि एक ही जगा से बैट कर हमारी country में, हर एक activity को तो है, वो record किया जा सकता है, जो कि हमारे जो Operational Centers हो हम लोग को देखने को मिलता है, अ यह एक Center हम लोग को इस प्रकार कर नजर आ रहे है, जिसके बारे में आपको एक General Idea होना चाहिए, अब Paper 3 की News से Start करते हैं, बढ़ गई स्टार्ट करने से पहले एक और चीज़ भी मैं आपको बताना चाहूँ है, जैसे आप जानते हैं कि आज का Lecture बहुत लेट आपको मिल र क्योंकि पहले और दूसरे दिन में मुझे पूरी magazine वगएरा कभी arrangement करना होता है पूरी चीज कि जो मैं आपको लोग को magazine प्रवाइट करना तो paid package के अंदर, इसके इलावा paid package के जो students है, उनका admission आता है, तो फिर उनको enroll करना होता है, add करना होता है paid package के अंदर, इसलिए थोड दो-तीन महिने के लिए advance में ले लिया कर रहा है, जितना आपको possible, अभी जो है at present आप April 2021 तक ले सकते है, paid package को, बड़ आपके साब से कि जितना आप maximum कर पाए, enrollment, क्योंकि आप देखो पढ़ाई करी रहे हो, और आप अगर दो-तीन महिने से मेरे साल जुड़े होगे तो आप आपको पताए कि क्या pattern होता है मेरे पढ़ाने का, और मैं हर एक चीज यहाँ पर cover आपकी करवाता हूँ, भली थोड़ा सा, maybe, कभी-कभी lecture delay हो जाए, पर lecture अगर delay होता है, तो इसका मतलब यह नहीं कि आपकी कोई topics ये news को मैं skip कर दूँगा, यहाँ पर पूरी news जो है आपक topics में cover कर आता हूँ, यह मेरा commitment रहता है, मेरे हमेशा student से पहले भी था, अभी भी और हमेशा रहेगा, यहाँ आपर कुछ चीज आपकी छूटती नहीं है, तो वही चीज आप अगर paid package को enroll करते हैं, तो आप एक साथ कुछ extra महीनों के लिए कर लिया करें, तो उससे कहा तो, वरना कोई दिक्कत नहीं, मैं पूरी चीज manage करता ही हूँ, और करता रहूंगा, तो अब finally paper 3 के topics को discuss करना शुरू करते हैं, तो देखिए गाईस, बताया जा रहा है कि 15 जनवरी 2021 से, अगर आप landline से mobile phone पर call करेंगे, तो आपको पहले zero दमाना होगा, तो यह news है, कि landline स अपसे zero दमाना होगा, वीडियो को pause करो, और नीचे comment box पर लिख कर बताओ, इससे फाइदा क्या होगा, क्या फाइदा है, मतलब क्यों ऐसा किया जा रहा है, zero digit को क्यों आगे लगाया जा रहा है, क्या फाइदा है, बताओ जा रहा है, नीचे comment box पर लिख कर देखते हैं, जैसे अगर example के तौर पर मैं मान लो कि दो डिजिट ठीक है दो डिजिट वन और टू यानि कि दो डिजिट आप समझते हो ना दो डिजिट तो दो डिजिट अगर किसी mobile नमबर जैसे हम लोग देखते हैं कि आज की rate मोबाइल नमबर जो होता है वो दस डिजिट का होता है तो अगर दो डिजिट ही mobile नमबर अविलेबल है दो डिजिट के तो आप 99 लोगों को mobile नमबर बाढ़ सकते हो और अगर तीन डिजिट के mobile नमबर अविलेबल है यानकी facility है कि तीन डिजिट तक आप mobile नमबर रख सकते हो तो आप 999 लोगों को mobile नमबर बाढ़ सकते हो राइट चार डिजिट की बात करें, मुबाइल नंबर रखने की, तो आप 9900 निद्यान में लोगों को मुबाइल नंबर बाइट सकते हो, है की नहीं, यही चीज़ होती है, तो जीरो लगाने का मतलब यही है, कि in future मुबाइल फोन्स या नंबर्स वगिरा जो है, उसकी लिमिट को बढ़ाने के लिए, कि ensure करना है कि adequate numbering resources, जो है वो fixed line और mobile services के लिए available हो सके, तो इसी चीज़ का recommendation पहले दिया था, ट्राय के द्वारा, टेलीकॉम regulatory authority of India के द्वारा, और इसी जो recommendation जो है, उसको अपनाते हुए अब से बताया जा रहा है, पंदरा जनवरी 2021 से पहले सभी जितने भी fixed line connection है, यहनी की land line connection, तो इस land line connection से जब mobile phone को call किया है डायगा, तो पहले zero दबाना होगा, तो इससे फाइदा यही है कि आने वाले समय में future में numbers जो है, वो हम लोग को बढ़ाना है, अगर उसकी demand हो तो हमारे पास available हो, तो यह वाली चीज है और कुछ नहीं से जादा, तो simple सी चीज बस यह ध्यान में रखो कि यही एक important चीज है, जिसको आपको पता होना जाए, इसके concept clear होना ज़रूरी कि क्यो zero लगाया, तो देखो, इसमें यह बताएगा है कि, अगर landline से landline पे call कर रहे हो, तो zero लगानी के आवशक्ता नहीं है, mobile से landline पे call कर रहे हो, तो zero लगानी के आवशक्ता नहीं है, mobile से mobile पे call कर रहे हो, तो zero लगानी के आवशक्ता नहीं है, और सभी fix line subscriber जो है उनको zero dialing facility प्रोवाइट की जाएगी अब यह देखो यह काम की चीज़ इससे फाइदा क्या होगा approximately 2539 million number की series जो है वो आने वाले समय में generate हो सकेगी इसके कारण और numbering resources जो है उसके लिए हमारे पास जो है वो sufficient free space जो है वो मिल सकेगा जहापन numbers वगएरा allot क किये जा सकेंगे in future और ज्यादा number of connections जो है वो add किये जा सकेंगे in future तो यह benefit मिलने वाला है और कुछ नहीं तो इसके बारे में आपको बस यह पता होना शाहिए अब टेलीकॉम में कितनी FDI है foreign direct investment टेलीकॉम सेक्टर में कितना है जरा बता हूं नीचे comment box फिलिक कर और इसी से related यह topic है कि union cabinet ने approval दे दिया है 2480 करोड रुपे का FDI ATC Telecom Infrastructure Private Limited में और ATC Asia Pacific Private Limited जो company है तो वो सोच रही है कि वो ATC Telecom Infrastructure Private Limited company के 12.32% stakes जो है वो acquire करे परचेस करे और टेलीकॉम के अंदर 8% 100% FDI allowed है जहाँ पर 49% automatic route के थूँ आता है और 49% से जादा जो है वो government route के थूँ जो है वो आता है और यह government route के थूँ जो FDI आता है तो उसमें Department of Telecommunication समय समय पर जो है वो अपनी conditions जो है वो put करती है और उसी condition के अधार पर यह FDI को allow किया जाता है अब सवाल ही उठता है कि यह automatic route क्या है यह government route क्या है तो इसको समझते हैं तो businessstandard.com की यह website है इसका मैंने आप लोग को readers mode पे open करके दिखाया हुआ है इसको reader mode से हटाता हो तो इस प्रकार की यह website आपको दिखाई देती है reader mode पे रखने का मक्सद यह होता है यह आपको सिर्फ content जो है वो दिखाई दे तो अपनी main जो focus है आपने को करना है automatic route के उपर और government route के उपर simple सी चीज है जो NRI है या फिर Indian company तो जिनको आवशक्ता नहीं होती है reserve bank of India या government of India के approval की investment करने के लिए तो ऐसी जो investment होता है वो automatic route के थूँ आता है simple सी चीज है कि automatic route के थूँ ऐसा investment आता है जिसमें आवशक्ता नहीं है आपको investment करने से पहले permission लेने की बट government route के थूँ जो investment होता उसमें आवशक्ता होती है कि सरकार से permission लेने की अब आपने क्या बात करी FDI के sector में की 49% जो है वो automatic route के थूँ आ जाएगा बट 49% से जादा ज इसका share होगा तो उसमें फिर सरकार से आवशक्ता लेनी पड़ेगी यह mandatory होता है तो government route याने कि जिसमें government approval mandatory है आपको government से permission लेनी पड़ेगी तब जाकर फिर आप वहाँ पर investment कर सकेंगे तो यह simple सी चीज है बस simple सा आपको एक difference पता होना चाहिए इसलिए मैंने यह पेज यह देखने को मिल रही है और telecom भी इसमें हम लोग को देखने को मिलती है तो यह था पूरा overall topic इससे related अप next topic की दरफ आगे बढ़ते हैं उसकी बात करें तो देखिए बताया जा रहा है कि union cabinet ने approval दे दिया है कि 6000 क्रोड रुपे की equity जो है वो national infrastructure investment fund में जो है वो लगाई जा साल में यह 6000 क्रोड रुपे जो है वो invest किये जाएंगे और इसी current financial year में 2000 क्रोड रुपे जो है वो इस fund में डाले जा रहे हैं और NIIF debt platform जो है उसको sponsor किया जाता है national investment and infrastructure fund के द्वारा और इसी के अंदर काफी सारे funds होते हैं यह basically एक debt platform है जो की bond market से debt को raise करता है लोन को raise करता ह और debt और loan जो है वो infrastructure companies को provide कराता है अब यह है क्या इसको easy तरीके से मैं आपको समझाता हूँ theory तो आप समझ चुके हो देखो क्या होता है इसको simple इस तरीके के समझो कि यह एक प्रकार की company है ठीक है company समझना भी कि एक ऐसी company है जो की market से पैसा उठाती है और यह पैसा infrastructure projects के ल आपको अच्छे से समझ में आएगा जैसे कि यह है ठीक है यह box है इसको अपने मान लिया bank ठीक है यह bank है और और बाहर दूसरे अपन को लोग वगरा देखने को मिलते हैं तो लोगों को भी ले आते हैं अपन टीओ पी एली पीपल ठीक है यह कुछ लोग बाग है ठीक है य यह company लिया आते हैं यह company आ गई ठीक है तो यह हमने क्या देखा यह NIIF मानोस को ठीक है यह NIIF है यह क्या करेगी यह लोगों से पैसा उठाएगी लोगों का पैसा जो है वो इसके पास जाएगा ठीक है और यह पैसे का क्या क्या करेगी यह पैसे जो है वो company को देगी right companies कि ये एक intermediatory का role play कर रही है कि market से पैसा उठा कर उन लोगों को पैसा provide कराना जो companies directly infrastructure products पर काम करती है अब आपका सवाल यह उठना सी है कि sir ये company directly लोगों से पैसा क्यों नहीं ले लेती क्योंकि इन companies के ओपर trust नहीं किया जाता लोगों के दौरा लोगों को लगता है कि ये company जो intermediate का एक role play करती है जहाँ पर market से पैसे उठाने के काम इसका होता है right debt वगएरा का काम इसका होता है और फिर ये जो पैसा है loans जो है वो offer करती है companies को और उसके बीच का difference जो होता है वो इसका commission के तौर पर भी हम लोगों को नजर आता है right तो इसका भी benefit होता है company का जिसके देज जिसके पैसों से जिसके boys वगरा जो है उनकी salary वगरा है निकल सके तो यह अली चीज है right तो यह चीज हम लोग को इस प्रकार ही देखने हो विल दी क्योंकि सरकार की ही है यह पूरी overall चीज तो इसलिए इसमें ज्यादा इन लोग का revenue नहीं होता है but mainly इन लोग focus करते है developmental activities की और projects की उपर तो यह मैंने आपको क्या बता है intermediatory का रोल यह play करती है ठीक है और किसके बीच में bond market और infrastructure projects की बीच में वही चीजिए आपको बता है bond market और infrastructure project और infrastructure project के ऊपर directly लोग जो है वो जादा विश्वास नहीं करते है reliability और credibility उसकी इतनी अच्छी होती नहीं है इसलिए जो है वो जो infrastructure projects वाली जो companies होती है उनको direct पैसा नहीं मिल पाता है इसलिए इनके थुरू जो है उनको funding allot की जाती है और NIIF और उसके platforms की जो rating है वो काफी अच्छी हम लोग को नजर आती है और बदाय आता है कि सरकार जो है वो इस पर सरकार की 49% equity इस पे नजर आती देखन होती है जैसे मैंने आपको कई बार पढ़ा चुका हूँ equity debt bonds वगरा होते है जैसे एक company उसको अगर fund उठाना है market से पैसा उठाना है तो या थो बैंक से loan ले सकती है या तो फिर वो अपने shares release कर देगी equity debentures release कर देगी या फिर bond वगरा release करेगी तो यहीं चीज है कि यह कोई पैसा अगर raise करना होता है market से तो फिर दो root होते है एक equity और debt याने कि loan और इनी पैसों को investment के लिए जो है वो लगाया जा सकता debt और equity के रूप में तो NIAF का काम क्या है यह पैसा जो है वो loan पे लिया debt पे लिया और या फिर equity पे लिया पैसा और फिर वो ही पैसा जो है वो पास हो रहा है और यह इसलिए पास हो रहा है क्योंकि हम लोग को developmental projects की ओपर काम करना है और developmental projects की जो companies वगरा जो होती है उनकी ओपर इतना trust नहीं होता है इसलिए उनको investment नहीं मिल पाता है तो इस route के दुर उनको investment प्रवाइड किया जाता है यह है simple सी चीज इसका एक आपको अच्छा concept जो है वो पता होना चाहिए not more than that यह कि public जो है अपने recommendation दे इस draft पर right तो उसके लिए यहाँ पर किया गया है अब देखो draft क्यों important नहीं होती है यह भी अगर आप पूछोगे तो उसका भी आम answer दे तो आपको क्यों कि मैं अपने regular viewers को already बता चुका हूँ क्योंकि draft के अंदर तुरंट change होते है draft permanent नहीं होता औ civil services के अंदर आपसा ऐसी कोई चीज नहीं पूछी आती जो की temporary nature की होती है तो इसलिए यह चीज भी थोड़ी सी ध्यान में रखके पढ़ा करें तो दीए aim क्या है इस draft का तो पहली बात तो बताय जा रहे है कि अब replace किया जाएगा और रद किया जाएगा merchant shipping act 1958 को और coasting vessels act 1838 क इसमें basically देखो merchant shipping bill है यह right merchant shipping तो merchant shipping जो हम लोग को देखने को मिलते हैं जो vessels वगरा जो समान वगरा जो है वो लेकर जाते हैं दूसरी country में लेकर आते हैं तो ऐसे जो ships वगरा जो होते हैं उनके ओपर यह bill है तो इसमें mainly मैं आपको को मोटे-मोटे thought पर तीन-चार चीज़े बताता हूं जिसको सिर्फ अभी के लिए आप ध्यार पर रखेगा एक तो Central Government के पास Power दी जा रही है काफी जादा इस Bill के तहर दूसरी जी इस Bill के अंदर Pollution का भी Clause हम लोग को देखने को मिलता है कि जो आज की Rate में समुद्र के एरियास में जो Pollution हम लोग को नजर आ रहा है जो शिप वगएरा से जो Pollution Release होता है, Emmit होता है तो उसको Control करना है उसकी उपर भी निगरानी रखनी है, Right, Secondly जो भी Particular इस प्रकार का वेसल है इस प्रकार की जो की Unsafe है, Right, सही नहीं है, Environment के लिए खत्रा है, लोगों की Life के लिए खत्रा है तो ऐसी Ships के Against, Action लिया जा सकेगा Directly Director General के द्वारा तो ये चीज़ आपर पता ही आ रही है और इंडिया को Promote किया जा रहा है कि इंडिया के अंदर Proper Shipping Jurisdiction हो और इंडिया के अंदर जहाज के मलबे वगरा जैसी इस्तिती ना develop हो, यानि कि हमारे यहाँ पर जो जहाज है, जो काफी पुरानी जहाज है, जब वो खराब हो जाते हैं, तो वो क्या करते हैं, मलबा जो है वो create करते हैं, Right, आप देखते होंगे कि जहाज जहाबर भी हम लोग को देखने को मिलता तो उसमा पने काफी सारे international clause conventions वगरा भी देखे थे, Right, तो यह जो चीज है कि इंडिया के अंदर recycling को बढ़ावा देना है, promote करना है, Right, और इंडिया के अंदर एक legal framework, statutory legal framework जो है वो लाया जाए और पहली बार इस प्रकार का हम लोग introduce करेंगे, जहाँ पर इंडिया के अंदर proper shipping को लेकर, merchant shipping को लेकर jurisdiction भी होगा, याने कि cases बगरा भी जो है वो इंडिया के अंदर हम लोग को देखने को मिल सकेंगे, कि अगर कोई भी company का कोई case है, case चल रहा है या कोई भी issue है, तो फिर वो proper तरीके से उसको deal किया रहा सके, proper legal या statutory framework के तरह है, यह चीज हाँ पर इंडिया को tradable asset बनाना, कि इंडिया से हमारे vessels वगरा जो है वो trade हो सकें, right, ships जो है वो हम लोग दूसरी country को provide करा सकें, तो इस पर हम लोग mainly target करते हो आगे बढ़ने पर focus कर रहा है, साथी साथ यहाँ पर यह भी बताई आ रहा है कि हम लोग ease of doing business को promote कर रहा है कैसे, कि जो requirement ह होती थी general trading license की Indian vessels के, तो उसको हटाया जा रहा है, right, उसको remove किया जा रहा है कि अपसे, इसके बार में मैं आपको पहले भी बढ़ा था, आपको शायद याद आ रहा होगा, कि हमारे जो इंडिया का पूरा port हम लोग को नजर आता है, तो एक इंडिया के एक port से अगर ship दूस चली रहा है, तो वैसे ही यहाँ पर यह वाली चीजी बताई गई है कि जिस प्रकार से जो merchant shipping के अंदर हम लोग को देखने को बिलता है कि Indian vessels के, Indian ships के जो trading license जो होते है, general trading license तो उसकी आवशक्ता नहीं होगी, तो इसमें क्या होगा, कि port sector में जाधा साथ investment होगा, जाधा दूसरी country के अंदर, jail में बंद हो जाते हैं, किसी कानल वर्षी यानि की illegal तरीके से, या बिना जाने वो अगर किसी ऐसे area पे चले गए, जो restricted area, international waters पे, तो जब उनको arrest का लिया जाता है, तो यही चीजी रदा यारी कि हमारे sea fearers उनको वापस लाने के भी provision, जो है वो इस particular bill क अंदर mention किये गए, तो यह कुछ चीजें हैं, अभी के लिए simple से बस यह 2-3-4 points है, बस वो आप ध्यान में रखो, उससे जादा 8 prison आपको जाने के आवशकता नहीं है, गईज अब बात हो रही है, ब्रमोज मिजाईल की, ब्रमोज मिजाईल का land attack version जो है, वो successfully test fire किया जा जो speed 2.8 mark, इसकी speed हम लोग को देखने को मिल रही है, जो की sound की speed है, उससे 3 गुना लगबग, जादा बता ही जा रही है, और यह test जो conduct किया गया है, वो top attack configuration पर conduct किया गया है, top attack mode में होता क्या है, तो इस top attack mode में मिजाईल पहले उपर की तरफ जाती है, एक उपर जाती है, ब तो ऐसा ही यह move करती है, जाती है, distance को travel करती है, और distance को travel करने के बाद, यह अपने target के सर के उपर आकर गिरती है, तो यह top attack mode होता है, और direct attack mode में क्या होता है, कि मिजाईल जो है, वो lower altitude training की जादा उचाही पर नहीं चलती है, और वो direct अपने target को hit करती है, तो यह वाली चीज है, जिसके बारे में बस आपको एक simple सीजान का नहीं होने चीजिए, ब्रमोज मिजाईल का land attack version, जो है, वो successfully launch किया गया है, test fires का, हम लोग को देखने को मिला है, और यह था आपका आज का last topic, और guys, मैंने आपको जितने भी topics पढ़ाए हैं, अगर आपको अच्छे से clear हो गए है, तो like का button हिट किये बेना मच जाईएगा, चैनल को अभी तक आपने subscribe नहीं किया है, तो कर लीजे, bell icon पे भी जरूर हिट कीजेगा, और share guys, जरूर कर दीजेगा आपके social media पे इस lecture को, and guys, अगर आपको monthly PDF paid package को enroll करना है, तो आप enroll कर सकते हैं, इसकी fees minimum 100 rupees per month की है, जहाँ प monthly magazine आपको provide की जाती है, और complimentary basis फर minimum 150 questions आपको provide किये जाते हैं, civil services examination के patent global based ये questions होते हैं, आपकी practice के लिए, और ये paid package से related अगर आपको sample देखना है, तो नीचे description बट पूरी sample की link है, आप देख सकते हैं कि कैसे paid package होते हैं, और उस पर किस प्रकार से आपको material मिलता है, और अगर अभी दख आपने NCERT paid package को join नहीं किया है, तो जरूर join कीजिए, NCERT self study come test series program है वो, नीचे description पर भी उसकी link आपको मिल जाएगी, वो वीडियो देख लीजिए और उसको तुरंद जोईन कीजिए, वो आप लोग के लिए काफी जादे important है, और mandatory है उन्हों students के लिए जो 2021 exam मे appear हो रहे हैं, और अगर आप Facebook पर है, तो आप मेरे नाम को सर्च करके मुझे add कर सकते हैं, और आपको अगर मुझे कुछ भी query लेनी है नगी कुछ भी पूछना है, तो आप Facebook पे message करके, या फिर ये मेरा number है, 9713282838, इस number पर SMS के थुरू, या फिर Telegram के थुरू, जो आप message कर रहेंगे, क्योंकि call attend नहीं किये जाएंगे, आप मुझे message कीजिए, within 24 hours मेरे message का reply आपके पास होगा, और आज का जो आपका homework है, वो है electronic vaccine intelligence network, EVIN, इस topic को मैंने आप लोग को 6 अगस 2020 को पढ़ाया था, 6 अगस 2020 के lecture में, 1 गंटा, 2 मिर्ट, 4 सिकंड पे आपको ये topic मिल इतना important topic नहीं हालकी, बढ़ हां, लगातार ये topic news में है, तो इस पर एक general बस चानकारी आप लोग को होनी चीए, इसके बारे में बस पता होना चीए, कि ये क्या है, तो आज ये ही homework है, और रही बार general studies के mains के question की, जो मैं mains का question आपको देता था, आप इस अपने telegram group को join कर ली component है, तो आप वहाँ पर put कर सकते हैं, बड़ किसी कोई link वगरा जो है, वो share मत की देगा, simply आप question वहाँ पर put की देगा, कोई किसी प्रकार की links वगरा जो होती है, वो यहाँ पर share करना allowed नहीं होता है, कोई करते हैं, तो उनको इस group से हटा दिया जाता है, और group को अगर आपक इस मौझूद है, आप group को join कर सकते हैं, तो चलो अब आपने मिलेंगे कल, तब तक लिए बबाई, take care, have a great day ahead, ta-da